दोस्तों, आज का जो विषय है इसके बारे में मुझे इतने मैसेज आते हैं कि मैं आपको बता भी नहीं सकता। यह है बुलिंग। जब लोग आपको चिढ़ाते हैं, आपसे मज़े लेते हैं, आपका मजाक बनाते हैं और हंसते हैं, लोगों को हंसाते हैं और आपको रुलाते हैं। दोस्तों, इस विषय को मैं बहुत डीपली समझाऊंगा ताकि अगर आपके साथ भी ये चीज़ हो रही है, आप भी इस चीज़ से परेशान हो, तो आप उससे डील कर पाओ, उसके आगे बढ़ पाओ और जीत पाओ। दोस्तों, पहली बात तो ये है कि लोग आपको बुली क्यों करते हैं, लोग क्यों चिढ़ाते हैं, उनकी मानसिकता को हमने पहले समझना है। दोस्तों, परफेक्ट तो कोई भी इंसान नहीं होता, सब इंसानों में थोड़ी-थोड़ी कुछ ना कुछ कमियां होती हैं और लोग अक्सर उन चीज़ों को लेके कॉन्शियस भी हो जाते हैं। सपोज आप मोटे हो और आपको अपने बारे में ये बात खलती है, आप थोड़े से कॉन्शियस हो जाते हो, तो जो भी नेगेटिव प्रवृत्ति के लोग होंगे ना, जो बुली करते हैं लोगों को, वो एकदम उस चीज़ को रीड कर लेंगे। हाँ, ये कॉन्शियस हो रहा है, हाँ मैं इसका मजाक उड़ाऊंगा तो रिएक्शन निकल के आएगा। अब उनका काम यह है, पहले तो उन्होंने पिक कर लिया कि आपकी कमी क्या है, आप किस चीज़ को लेके कॉन्शियस हो। अब दूसरी बात, उनका एम होता है आपके थ्रू एक रिएक्शन निकलवाना, नेगेटिव रिएक्शन निकलवाना। वो चाहते हैं कि आप चिढ़ो, आप गुस्सा करो, आप उनको गाली दो। वो आपके नेगेटिव रिएक्शंस को देखना चाहते हैं, एंजॉय करना चाहते हैं और चार लोगों को दिखाना चाहते हैं और अपने आप को आपसे ज्यादा पावरफुल और स्ट्रांग प्रूव करना चाह रहे हैं कि मैं सुपीरियर हूं, ये इंसान इंफीरियर है और मैंने साबित करके दिखा दिया। और वो ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि उनकी जिंदगी में और कुछ अच्छा नहीं है। तो उनके जीवन में एक ही मकसद है, लोगों को चिढ़ा के, उनका रिएक्शन निकाल के और खुश होना, अपने आप को पावरफुल समझ लेना। तो अब हमें तीन चीजें समझ में आई हैं। एक तो वो आपकी कमियों को पकड़ते हैं, दूसरी बात वो आपसे नेगेटिव रिएक्शन निकलवाना चाहते हैं, आप चिढ़ो, गुस्सा खाओ, परेशान हो, टेंशन में आ जाओ, स्ट्रेस में आ जाओ। और तीसरी बात, वो अपने आप को आपसे पावरफुल प्रूव करना चाहते हैं। अब दोस्तों, बजाय उस इंसान से हम डायरेक्ट लड़ाई करें, गाली गलौज करें या मार पिटाई करें, उससे बेहतर है हमें उसकी साइकोलॉजी को अटैक करना है, उसकी मानसिकता को, उसकी सोच को अटैक करना है, ताकि वो खुद ब खुद हार मान जाए और हम बुरे भी ना बने, लोगों को ये भी ना दिखे कि हम चिढ़ रहे हैं और परेशान हो रहे हैं। दोस्तों, परफेक्ट तो कोई भी इंसान नहीं होता ना, हर इंसान में कोई ना कोई कमी होती है। कोई मोटा है, किसी को अपनी स्किन को लेके कॉन्शियसनेस है, किसी को अपनी हाइट को लेके कॉन्शियसनेस है, किसी को अपनी आवाज़ को लेके कॉन्शियसनेस है, किसी को अपनी लर्निंग एबिलिटीज़ की मैं थोड़ा स्लो लर्नर हूँ। हर इंसान को किसी ना किसी चीज़ को लेके थोड़ी सी कॉन्शियसनेस होती है। बहुत कम लोग होते होंगे जिनको कोई भी कॉन्शियसनेस नहीं होती। तो दोस्तों, आप ये मान के चलो कि कॉन्शियस होना या हमारे अंदर कोई भी नेगेटिव ट्रेट होना बहुत कॉमन सी बात है, कोई स्पेशल बात नहीं है, कोई यूनिक बात नहीं है। दूसरी बात यह है कि अगर आपके अंदर कोई भी एक चीज़ है थोड़ी सी एबनॉर्मल है या आपको लग रहा है कि वो एबनॉर्मल है, अब किसी की हाइट छोटी है उसमें कोई एबनॉर्मेलिटी नहीं है, शायद फायदा ही होगा, लेकिन चलो आप उस चीज़ को लेके कॉन्शियस हो, तो आपको ये बात समझनी है कि आपकी जो यूनिकनेस है, जो कमियां हैं, खामियां हैं, वो भी आपकी आइडेंटिटी का पार्ट हैं। वो आपको दूसरों से अलग करती हैं, वरना सौ लोग खड़े होंगे बंदरों की तरह, कोई नहीं पहचान पाएगा कि कौन कौन है।
सब जानवरों की तरह एक साथ खड़े होंगे, किसी की कोई अलग से वैल्यू नहीं होगी। जो आपकी खामियां हैं, जो आपकी अच्छाइयां हैं, जो आपके यूनिक ट्रेट्स हैं, वही आपको लोगों से अलग खड़ा करते हैं। तो अगर आप अपनी अच्छी चीज़ों का बखान करते हो, उनकी वैल्यू करते हो, आपके पास माँ बाप हैं, आपके पास पढ़ाई लिखाई है, घर है रहने को, खाना है, तो आप अपनी थोड़ी सी बुरी चीज़ों का या नेगेटिव ट्रेट्स का भी रिस्पेक्ट करना सीखें। अगर आप थोड़े से मोटे हो, कोई बात नहीं, उसका क्या हाल है? अगर आपको कोई प्रॉब्लम लग रही है, हेल्थ वाइज प्रॉब्लम लग रही है, थोड़ी सी एक्सरसाइज करना चालू कर दो ना, थोड़ा सा खाने पे कंट्रोल कर दो, एक महीना नहीं, दो महीना नहीं, छह महीने में धीरे धीरे अपने आप वेट सही हो जाएगा। और अगर आप बिल्कुल सही फील करते हो, थोड़ा सा बाई बर्थ आप हेल्दी हो, तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्त, जैसे हो वैसे ही सही हो। जिसको पसंद करना है कर लेगा, जिसको ना पसंद करना है वो भाड़ में जाए। आप अपने आप को ना पसंद मत करो, आप अपने आप को लेके कॉन्शियस मत फील करो। आपको हमेशा अपने बारे में अच्छा फील करना है, अपनी वैल्यू करनी है, अपनी रिस्पेक्ट करनी है। ये जिंदगी भगवान का तोहफा है, बार बार नहीं मिलेगी। इसको डिसरिस्पेक्ट करने का मतलब है कि आप भगवान को डायरेक्टली डिसरिस्पेक्ट कर रहे हो कि उन्होंने आपको एक जिंदगी दी है, आपको सौ अच्छी चीजें दी है, आपको कुछ लग्जरीज भी दी हैं। तो दोस्त, अपने आप पे कॉन्शियस फील ना करें, अपने ट्रेट्स को रिस्पेक्ट करना सीखें। अगर आप अपने आप को रिस्पेक्ट करोगे तो दुनिया आपको रिस्पेक्ट करेगी। अगर आप अपनी किसी छोटी सी कमी को लेके भी कॉन्शियस हो जाते हो, पब्लिकली दिखाते हो कि हाँ मुझे बुरा लग रहा है, हाँ ये मेरी कमी है, तो लोग मजाक उड़ाएंगे। उनको एक अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी, जो मैंने आपको पहले समझाया था ना, उनको ये देखना है कि आप कॉन्शियस हो रहे हो। अगर आप कॉन्शियस नहीं हो रहे, अगर आपको फर्क ही नहीं पड़ता, कोई इंसान कह रहा है मोटे हो, हाँ मैं मोटा हूं, बात खत्म। अगर आपको उस चीज से फर्क ही नहीं पड़ा तो वो इंसान इसके बाद आपका मजाक नहीं उड़ाएगा, किसी और को पकड़ेगा। अगर आपकी किसी पर्टिकुलर ट्रेट का जिक्र आता है किसी भी बात के दौरान और वो आपको अच्छा नहीं लगता और आपने शो कर दिया कि हाँ मैं कॉन्शियस हो रहा हूं, तो वहां पे जो भी लोग ऐसे खड़े होंगे जो बुली नेचर के होंगे, जो नेगेटिव नेचर के होंगे, वो एकदम इस बात को पकड़ लेंगे और आपका मजाक उड़ाना उस चीज को लेके आगे चालू कर देंगे। और आपने दिखा दिया कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा, आप हंस दिए, तो वो इंसान आगे से उस बात को जिक्र भी नहीं करेगा, उसको पता है आपको फर्क नहीं पड़ता। दोस्तों, जो बुलीज होते हैं ना, वो भी कई तरीके के होते हैं। एक तो हो गए बिल्कुल खराब लोग जो बिल्कुल आपका मजाक उड़ाने में विश्वास रखते हैं, आपको चिढ़ाने में विश्वास रखते हैं, रेगुलर आपको टीज करते हैं, उन लोगों को अलग हटा दो। उसके अलावा आते हैं आपके दोस्त जो होते हैं, वो भी कई बार आपका मजाक उड़ा देते हैं, सॉफ्ट बुलिंग आपको कर देते हैं या थोड़ा सा आपका मजाक उड़ा देते हैं, आपको चिढ़ा देते हैं कभी कभार। उनको मैं प्रॉपर बुली नहीं मानूंगा, दोस्ती में सब चीजें चलती हैं, लेकिन आपको वो चीज बुरी लग रही होगी और जहां आपने चिढ़ना शुरू कर दिया तो वो इंसान आपका मजाक ज्यादा उड़ाना चालू कर देता है अनइंटेंशनली, क्योंकि दोस्तों में हंसी मजाक तो चलता ही है और कई बार लोग अपनी गलती से लाइन क्रॉस कर जाते हैं और उनको इस बात का एहसास भी नहीं होता। अब आपको उनको लाइन क्रॉस करने से कैसे रोकना है? तो दोस्तों ध्यान रखना, जब भी कोई इंसान आपका दोस्त है, वो आपके किसी भी नेगेटिव ट्रेट को या जिस चीज को लेके आप कॉन्शियस हो उसको उछाल रहा है, उसके बारे में आपका मजाक उड़ा रहा है, तो आपको इमीडिएटली टॉपिक को चेंज कर देना है। चार दोस्त आप एक साथ खड़े हुए, कोई बात हो रही है, तभी उसने आपकी हाइट को लेके छोटा सा जोक मार दिया, आपको बुली नहीं करना चाहता, ऐसे ही मजाक में मार दिया, फिर वो उसके बारे में डिस्कस करने लगा। अब आपने क्या करना है, एकदम से कोई भी बहुत रेलेवेंट सी चीज हो, आप चाहे स्कूल में पढ़ते हो, किसी के साथ कुछ हुआ होगा, कोई एक बड़ी इंपॉर्टेंट सी चीज होगी आपके दिमाग में, उस चीज को एकदम आगे ले आओ।
वो आपके बारे में बात कर रहा है, आप एकदम से उस बारे में बात करना चालू कर दो। अरे तुझे पता है क्या ये हुआ था? अब चूंकि वो इंसान इंटेंशनली या जान के आपको बुली नहीं कर रहा है तो एकदम से उसका ध्यान भटक जाएगा और आपने कोई रेलेवेंट बात बोल दी तो ध्यान उसमें चले जाएगा और वो जो भी कह रहा था वो चीज़ वो भूल जाएगा। आपको थोड़ा सा स्मार्ट बनना है, थोड़ा सा क्लेवर बनना है और उनकी मनोवैज्ञानिक स्थिति से, उनकी साइकोलॉजी से डील करना है। जैसे ही आपने कोई एकदम तड़कती भड़कती मसाले वाली बात बोल दी, वैसे ही वो आपकी बात भूल जाएगा और उस बात को पकड़ लेगा। तो स्मार्ट बने, इस तरीके से आप सॉफ्ट बुलीज को डील कर सकते हैं। अगर कोई बहुत ही कूल डूड है, कोई बहुत ही फेमस सा बंदा है आपके कॉलेज का, स्कूल का, और वो आपको कुछ नहीं समझता, लोगों को कुछ नहीं समझता, लोगों का मजाक उड़ाता है, और ऐसा इंसान अगर आपको टीज करता है, बुली करता है, तो ध्यान रखना, पहली बात तो वो आपकी बात समझेगा नहीं। आप टॉपिक चेंज करोगे तो भी नहीं मानेगा, उसकी इंटेंशन ही है आपको नीचा दिखाना, क्योंकि वो अपने आप को ओवर स्मार्ट समझता है। ठीक है, तो अब आपने ऐसे इंसान से क्या डील करना है, आपने उसका कोई भी पॉइंट पकड़ लेना है। ऐसे इंसान थोड़े बेशरम होते हैं, वो आसानी से मानेंगे नहीं। आप उनका कोई भी नेगेटिव पॉइंट छोटा सा चाहे हो, कोई भी होगा, पकड़ लेना। वो आपको बुली कर रहा है, आप पलट के उसकी बात बोल देना। शुरू में कोई भी इंसान उस पर नहीं हंसेगा, आप पे हंसेंगे। शुरू में आपकी बात को लोग आई गई कर देंगे, लेकिन धीरे धीरे जब आप उसके बारे में एक चीज़ को रिपीट करना चालू कर दोगे, जैसे ही वो आपको कुछ बोलता है आप उसी चीज़ को रिपीट करते हो, धीरे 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 लोगों के मन में वो चीज़ बैठ जाएगी और उस इंसान के मन में भी वो चीज़ बैठ जाएगी और उस चीज़ को लेकर कॉन्शियस हो जाएगा। किसी के बहुत अच्छे लुक्स होंगे, लेकिन वो हो सकता है पढ़ाई में थोड़ा कमजोर हो, स्पोर्ट्स में थोड़ा कमजोर हो, किसी भी चीज़ में कमजोर हो, तो अगर वो आपको बुली करता है तो आप उसको भी रिवर्स बुली करोगे, उस चीज़ को पकड़ के उसको छेड़ोगे। शुरू में बिल्कुल भी आपकी बात मैटर नहीं करेगी, इस बात का ध्यान रखना। धीरे धीरे जब आप रिपीट करते रहोगे ना, तो लोगों के मन में वो बात बैठने लग जाएगी और वो इंसान आपको बुली करने में, आपको टीज करने में थोड़ा सा घबराने लगेगा। उसको ये लगेगा कि अगर मैंने इस इंसान को बुली किया, इसका मजाक उड़ाया, तो ये मेरी बात को भी उधेड़ के रख देगा, तो बेहतर है इससे दूर ही रहो। दोस्तों ये मत भूलना कि एक छोटी सी चिंगारी ही आग लगाने के लिए बहुत होती है। थोड़ा टाइम जरूर लगेगा, लेकिन वो इंसान आपसे ही डरने लगेगा। और ऐसा मैंने पर्सनली किया हुआ है। दोस्तों थोड़ा सा ही नेगेटिव पॉइंट है और अक्सर मैं टिट फॉर टैट प्रेफर नहीं करता लोगों को समझाना, लेकिन ये चीज़ मैंने खुद प्रैक्टिस की है। जब कुछ लोगों ने मुझे बुली करने की कोशिश की थी, मैंने खुद धीरे धीरे उनका एक पॉइंट पकड़ के बोलता गया, किसी ने नहीं सुना, बोलता गया, और आखिर में लोग उस इंसान को उस चीज़ को लेकर चिढ़ाने लगे और इसलिए उस इंसान ने मुझे चिढ़ाना बंद कर दिया। ये बिल्कुल रियल लाइफ में मैंने अप्लाई करी और सक्सेसफुल हुआ, इसलिए ही मैं आपसे शेयर कर रहा हूं, वरना मैं ऐसी चीजें शेयर करने में बिलीव नहीं करता। पहली बार किसी इंसान ने आपको किसी चीज को लेकर चिढ़ाया या आपका मजाक उड़ाया, बुलिंग नहीं हो रही आपकी, ये एक स्टार्ट है, ये एक चिंगारी लग रही है, आपने उस चीज को हंसी में उड़ा देना है। ध्यान रखना, जहां भी कोई आप किसी नई क्लास में जाते हो, नए कॉलेज में जाते हो, कोई नई जगह में जाते हो, कोई डिस्कशन हो रहा है और आपका कोई नेगेटिव पॉइंट वो लोग आगे ले आए, नेगेटिव ट्रेट आपका आगे ले आए डिस्कशन में, पहले ही उस पर हंस देना, उसको मजाक में ले लेना, बिल्कुल ये शो नहीं करना कि आपको परेशानी हो रही है।
जहाँ शुरू में आपने उसको हंसी में उड़ा दिया तो लोग उस चीज से हट जाएंगे, लोग किसी दूसरे इंसान को पकड़ेंगे या किसी दूसरी चीज को पकड़ने की कोशिश करेंगे, आपसे लोगों का ध्यान हट जाएगा। वो समझ जाएंगे कि ये इंसान चिढ़ने वाला नहीं है, ये इस चीज को एक्सेप्ट कर चुका है, आगे बढ़ो। दोस्तों कई बार क्या होता है, हमारे अपने जिनको हम प्यार करते हैं, जो हमसे प्यार करते हैं, हमारे दोस्त, हमारे रिश्तेदार, हमारे अपनी फैमिली के लोग, यही हमें बुली करते हैं, यही हमें टीज करते हैं, चाहे वो इंटेंशनली हो चाहे ना हो। कई लोगों की फितरत ही खराब होती है ना, दूसरों को मजाक उड़ा के, दूसरों को रुला के उनको मजा आता है। तो अगर आपके बहुत ही अपने लोग ऐसी हरकत करने लगे, आपको उनसे क्लियर सिंपल शब्दों में बोल देना है, ये चीज़ मुझे बुरी लग रही है, ये चीज़ बहुत खराब है, ये चीज़ मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा, ये चीज़ मुझे आगे से मत बोलना। थोड़ा सा स्ट्रांग बन के आपको ये बात बोल देनी है, फॉर्मेलिटी में नहीं पड़ना है। ये बात अगर आपने बोल दी और उसके बाद वो इंसान इस चीज़ को रिपीट कर रहा है तो उससे रिश्ता तोड़ने में झिझकना मत। कई बार वार्निंग देने के बाद अगर कोई इंसान इस बात को रिपीट कर रहा है तो वो आपके लिए बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो जाने चाहिए, उनकी वैल्यू आपकी आंखों में जीरो हो जानी चाहिए। फिर वो जो भी बोलते रहें आपको कोई मतलब नहीं, आप उनसे फालतू बात करोगे ही नहीं, उनके साथ खड़े होगे ही नहीं, बात खत्म। उस इंसान को अलग कर देना और वो कॉन्सेप्ट अलग हो जाएगा। फिर वो चाहे जो मर्जी आपकी पीठ पीछे बोलते रहे, बोलते रहो। कई बार बुलिंग जो है बहुत सीरियस इशू बन जाती है। आपका बॉस है या कोई सीनियर है, वो आपको बहुत ज़्यादा बुली करने लगते हैं, आपको डिप्रेशन हो जाता है, आपको स्ट्रेस हो जाता है, आपका जीना बिल्कुल हराम हो जाता है, ज़िंदगी से शायद मन भी भर जाए। तो मेरे दोस्त, आपने उस बुलिंग को बिल्कुल भी सहना नहीं है, कोई भी पासिव या कोई भी सॉफ्ट एक्शन नहीं लेना है, बिल्कुल हार्श एक्शन लेना है। उस इंसान के सामने खड़े हो जाना और कह देना कि अगर तूने आज से मुझे इस चीज़ के बारे में चिढ़ाया या कुछ बोला तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। आपने हायर अथॉरिटी पे जाना है, कंप्लेंट कर देनी है बिना डरे। आपको निकलवा देगा ना, कुछ बुरा कर लेगा कर दे, बजाय डिप्रेशन में चले जाओ, बजाय जिंदगी खराब हो जाए, कुछ बुरा करना है कर दे, जो कर सकता है कर दे। हायर अथॉरिटी पे जाके एक फर्म कंप्लेंट डालनी है आपने और बोल देना है कि मैं इस चीज को बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा। वहां से भी कुछ नहीं होता तो पुलिस में चले जाना, क्रिमिनल एक्शन लेना ऐसे इंसान के खिलाफ, अपने परिवार वालों को, अपने दोस्तों को लेके आना, उसके सामने कॉन्फ्रंट कराना। ऐसे इंसान से हार नहीं माननी, डिप्रेशन में नहीं पड़ना आपने, आपने स्ट्रांग बनना है, लड़ना है ऐसे छिछोरे इंसान से और उसको हरा के दिखाना है। मारपीट नहीं करनी, उसका मर्डर नहीं कर देना, लेकिन अपने सही तरीके से, लीगल तरीके से, प्रॉपर तरीके से उससे लड़ना है। उसको साबित करके दिखाना है कि तू मुझे रेगुलर बुली नहीं कर सकता, हद में रह अपनी। दोस्तों कई बार क्या होता है, वैसे मैं कहता हूं कि बहुत स्ट्रांग बनो, हर चीज से डील कर लो, लेकिन कई बार इंसान डील नहीं कर पाता है। एक इशू ऐसा आ जाता है जो सॉर्ट आउट नहीं हो पाता है, चाहे वो बुलिंग क्यों ना हो। कई बार स्कूल में क्या होता है, पूरी क्लास ही हमें बुली करना चालू कर देती है, हम कुछ नहीं कर पाते, बिल्कुल घुट जाते हैं, डिप्रेशन में पड़ जाते हैं, माँ बाप से भी बात शेयर नहीं कर पाते, पढ़ाई में भी ध्यान हट जाता है। कई बार हम एक सिचुएशन में बिल्कुल फंस जाते हैं।
तो मेरे दोस्त, बजाय आप क्विट कर दो, बजाय हार मान लो जिंदगी से, मैं आपसे ही कह रहा हूं कि आप वो स्कूल छोड़ दो। आप अपने माँ बाप के आगे जाके बोल दो कि मेरे को लोग बुली कर रहे हैं, आप चले जाओगे तो भी कुछ नहीं होगा, आप मुझे इस स्कूल से हटा दो, मुझे किसी और स्कूल में डाल दो, या आप कॉलेज में पढ़ते हो तो वो कॉलेज छोड़ देना, या आप किसी जॉब में हो तो उस जॉब को छोड़ के कोई दूसरी जॉब पकड़ लेना, पहले पकड़ लेना फिर छोड़ना। अगर कुछ भी नहीं हो पा रहा है, कोई भी चांस नहीं है, आप बिल्कुल फंसे हुए हो, वैसे मैं कहूंगा कि स्ट्रांग रहो, लेकिन इंसान फंस जाते हैं, मैं इस बात को मानता हूं और मैं झूठी तसल्ली नहीं दूंगा। कई बार ऐसा होता है कि हम कुछ नहीं कर पाते, तो बेस्ट है आप वॉकआउट कर जाओ। आपकी जिंदगी पहले है, आपके इमोशंस पहले है, आपकी वेलबींग पहले है, तो ऐसे में आप वॉकआउट कर जाओ, वो आपके लिए बेहतर है और जिंदगी में आगे बढ़ो। थोड़ा सा नुकसान होगा सह लेना, कोई बात नहीं, जिंदगी पहले है, खुशी पहले है। दोस्तों, इस टॉपिक के बारे में बहुत कुछ बोल सकता हूं, मेरे पास बहुत कुछ है, शायद आगे भी बोलूंगा। अभी के लिए मैंने आपको जो बताना था बता दिया। इन पॉइंट्स को अपने दिमाग में रखना, कोई ना कोई पॉइंट ऐसा होगा जो आपकी सिचुएशन में जिसमें आप फंसे हुए हो उसमें वो काम आ जाएगा, उसमें अप्लाई हो जाएगा और आप उससे आगे बढ़ जाओगे। सबसे ज़रूरी है एक तो स्ट्रांग रहें, दूसरी बात अपने बारे में कॉन्शियस मत हो, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को बढ़ाएं, सेल्फ एस्टीम को बढ़ाएं, अपनी रिस्पेक्ट करना सीखें। उसके बाद टैक्टफुली डील करें और उसके बाद जो होना है हो जाएगा। आपने सिर्फ आगे बढ़ना है, आपने अपनी लाइफ को रुइन नहीं करना है किसी भी चीज़ के चक्कर में। और इसके बाद अगर आपको कोई भी पर्सनल इशू है बुलिंग को लेके, आप मुझे मेल कर सकते हो, कोरा पे मैसेज कर सकते हो, आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, मैं आपको डायरेक्ट रिप्लाई दूंगा या वीडियो के थ्रू रिप्लाई दूंगा। Thank you दोस्तों, बेस्ट ऑफ लक, हमेशा खुश रहें, जिंदगी को सबसे ऊपर समझें। ये जो दो।